स्वागत है आपका अपने YouTube channel study with Aman Cool में। आज हम लाए हैं शिक्षा निदेशालय राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र दिल्ली की कार्यपत्रक नंबर 11, जो कि आपकी Generic Worksheet नंबर 11 है। Class 6 7 8 यानी 6 टू 8 तीनों क्लास के स्टूडेंट इस वर्कशीट को करेंगे। विषय आपका Generic है, डेट है 23 अक्टूबर 2021। आप अपना नाम और अपनी कक्षा अध्यापक का नाम लिखेंगे। प्यारे बच्चों, हम तरह तरह के कपड़े पहनते हैं। सर्दियों के कपड़े अलग प्रकार के होते हैं, गर्मियों के कपड़े अलग प्रकार के होते हैं। आपने देखिए, सर्दी के ऊनी कपड़े होते हैं और गर्मी के हमारे सूती के होते हैं। क्या आपने कभी सोचा है कि ये कपड़े बनते कैसे हैं, उन्हें किस चीज़ से बनाया जाता है? तो चलिए कपड़ों के बारे में थोड़ी जानकारी जुटाते हैं। कपड़ा मानव निर्मित चीज़ है। कपड़ों का उपयोग हम कई तरह से करते हैं। कपड़ों का उपयोग पहनने के लिए किया जाता है। इसके अलावा कपड़ों का उपयोग चादर बनाने के लिए किया जाता है। कपड़े का उपयोग तौलिया बनाने के लिए किया जाता है। घर की खिड़कियों, दरवाज़ों का पर्दा लगाने के लिए भी कपड़ों का उपयोग किया जाता है। कपड़े के बैग भी बनाए जाते हैं, जिनका उपयोग हम किसी तरह की घर की सामग्री में रखने में करते हैं, या स्कूल बैग्स भी आप देखते हैं। कपड़ा धागे से बनता है। अब कपड़ा भी किससे बनता है? धागे से बनता है। धागे का निर्माण कपास से या ऊन से किया जाता है। आजकल तो सिंथेटिक कपड़े भी बनने लगे हैं, जो कि सस्ते होते हैं किंतु पर्यावरण के लिए हानिकारक होते हैं। अब यहाँ पे हमने कपड़ों के बारे में थोड़ी सी नॉलेज जानी। कपड़ा कैसे बनता है? कपड़ा धागे से बनता है। धागा किस प्रकार का होता है? धागा हमारा कपास से बनता है। अब कपड़े कितने प्रकार के होते हैं? कोई तीन प्रकार बताइए। जैसे सूती कपड़ा, तो कपड़े अनेक प्रकार के होते हैं, ऊनी कपड़ा, नायलॉन, शिफॉन, सूती का कपड़ा, तो ऐसे आप लिख लेंगे। क्वेश्चन नंबर 2 है, हमें कपास और ऊन कहाँ से प्राप्त होता है? तो कपास कहाँ से प्राप्त होता है, ऊन कहाँ से प्राप्त होता है? कपास हमें कपास की खेती से, ऊन हमें भेड़ों से, तो आप इसे कर लेंगे। प्रश्न नंबर 3 है, पहनने के अलावा कपड़ों का उपयोग किन किन कार्यों में किया जाता है? तो आपको पता है, चादर बनाने के लिए भी किया जाता है, तौलिए बनाने के लिए भी किया जाता है, पर्दे बनाने के लिए भी किया जाता है, बैग बनाने के लिए भी किया जाता है, तो आप इसे कर लेंगे। प्रश्न नंबर 4 है, कपड़े के आविष्कार से पहले मानव कपड़े की जगह किन किन चीज़ों का इस्तेमाल किया करता होगा? घर वालों से बातचीत के आधार पर लिखिए। तो मानव कपड़े की जगह किन चीज़ों का इस्तेमाल किया करते थे? तो आ, जानवर की खाल का यूज़ करते थे। आ, कपड़ों के आविष्कार से पहले घास और पेड़ों के पत्तों के यूज़ करते थे, पेड़ों की छालों को यूज़ करते थे। प्रश्न नंबर 5 दे रखा है आपको, पहले और आज के पहनावे में क्या अंतर आया है? तो आपको पता है पहले ज़्यादातर सूती और स्वदेशी कपड़े पहने जाते थे, लेकिन अब विदेशी पहनावा है, सिंथेटिक कपड़े ज़्यादा प्रचलित हैं। पर जो सिंथेटिक कपड़े यानी जो आर्टिफिशियल फाइबर से बनते हैं वो हमारे लिए हानिकारक होते हैं, तो ये आप कर लेंगे। आज की जो आपकी वर्कशीट है वो कंप्लीट होती है। I hope आपको अच्छे से वर्कशीट चैनल समझ आ गई होगी। चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, और ये वीडियो अच्छी लगी तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर करिएगा। Thanks for watching video, bye bye guys.